हमारे साथ इस वक्त खास बातचीत करने के लिए Manish Gupta, सीईओ है TAJ SATS के। अ, सर, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अ, आप हमें किचन में लेकर गए, काफ़ी सारी कुजीन्स दिखाए आपने। अ, बहुत इंटरेस्टिंग था देखना कि चालीस हज़ार से ज़्यादा मील्स इस किचन के थ्रू, अ, लोगों को पहुंचाए जाते हैं एयरलाइंस में। अ, सर, इस पूरे प्रोसेस को आप अगर समझा सकें हमें तो, अ, प्रेपरेशन से लेकर डिस्पैच तक, अ, किस तरह से ये एयरलाइन किचन, अ, काम करती है?
तो सबसे पहले Aishwarya, thank you very much यहाँ आने के लिए और TAJ SATS की किचन का प्रोसेस समझने के लिए। देखिए, जो एयरलाइन फूड का प्रोसेस है वो नॉर्मल जो आप एक रेस्टोरेंट में या एक बैंक्वेट में खाना खाते हैं उससे थोड़ा सा अलग होता है। और उसमें अलग बात यह है कि बाकी जगह पे आप खाना कुक करते हैं और उसी समय सर्व करते हैं, जबकि एयरलाइन किचन में या एयरलाइन इंडस्ट्री में ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे हमारा जो सारा प्रोसेस है वो सात या आठ घंटे और और, और कभी-कभी आठ से दस घंटे पहले शुरू होता है। सो ज़रूरी ये है कि जो पूरा प्रोसेस है वो उस तरह से फॉलो किया जाए। जो हम करते हैं वो डिफरेंट वो ये है कि हम करते हैं कुक चिल सर्व प्रोसेस, जिसका मतलब ये हुआ कि हम खाना बनाकर उसको गर्म खाने को फिर से चिल करते हैं और हम उसको नॉर्मली पाँच डिग्री से नीचे लेकर आते हैं। इनफैक्ट अगर हम लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए we we blast freeze it, we bring it minus eighteen degree तक हम उस खाने को लेकर आते हैं, क्योंकि ताकि खाना सेफली उस जगह के लिए होल्ड कर सके जब तक हम उसको फाइनली दो या ढाई घंटे पहले एक फ़्लाइट के लिए डिस्पैच करते हैं। सो ये एक मुख्यतः एक फ़र्क है जो एक नॉर्मल खाने बनाने में एक रेस्टोरेंट में वीज़ा we एक एयरलाइन केटरिंग बिजनेस में।
कितने मील्स, अ, सर्व कर रहे हैं सर अभी फ़िलहाल, अ, इस एट दिस पॉइंट कितने मील्स यहाँ इस किचन से जाते हैं?
सी देखिए, मुंबई से हम करीब चालीस हज़ार कर रहे हैं, बट पूरे इंडिया में जो हमारी सेवन किचन्स अभी ऑपरेशनल हैं, हम करीब एक लाख पच्चीस हज़ार मील्स रोज़ कर रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा मील्स, सबसे ज़्यादा busy airport is Delhi. So so Delhi में हम करीब पचास हज़ार मील्स कर रहे हैं अभी। सो, मुझे लगता है कि ये जो फिनोमेना, ये जो नंबर्स हैं, ये करीब डेढ़ लाख तक पहुंचेगा अगले दो या तीन महीनों में। और उसके बाद जैसा मैंने कहा कि वो एक स्टेबल तरीके से डेढ़ लाख के आसपास रहेगा कुछ महीने तक।
TAJ SATS किचन जो है सिक्स लोकेशंस पे पैन इंडिया का प्रेजेंस है, अ, आपका, और, अ, क्या वैरायटी है क्विजीन्स की, डेलिकेसीज की जो आपके कस्टमर्स पसंद करते हैं? इन फ्लाइट केटरिंग किस तरह से की जाती है सर?
देखिए, जो रेगुलर इंडियन और यूरोपियन खाना है वो तो हमारी स्पेशलिटी काफ़ी पहले से है, पर उसके अलावा एक और एरिया जो आज की डेट में बहुत पॉपुलर भी है is Asian food. So Asian मतलब जापानीज़, चाइनीज़, थाई, वियतनामीज़। सो ये कुजीन्स भी इंडिया में और ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत पॉपुलर हैं। सो ये एक एरिया है हमारे लिए जो जिसमें Taj Sats बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत अच्छी तरह स्पेशलाइज करता है। So besides all these you know दो इंडियन और यूरोपियन के अलावा एशियन भी हमारा फोर्टे है। इसके अलावा मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि uh, एक और एरिया जो जो हम स्पेशलाइज करते हैं जो कोई और शायद नहीं करता is the kosher meal what we do for our Israeli airlines. So that is something which is very unique where बहुत सारी एयरलाइंस दुनिया में और बहुत सारे केटरिंग कंपनीज दुनिया में ये फूड नहीं दे सकती because उसकी रिक्वायरमेंट थोड़ी डिफरेंट है। तो हमारा जो वेराइटी है वो इंडियन से लेके यहाँ तक uh, पूरी तरीके से हम कैपेबल हैं ये सारी मील्स का सर्विस करने के लिए।
काफ़ी इंटरेस्टिंग है कोशर किचन। जब आ, हम हमने रेकी किया था तभी ये मुझे बताया गया था कि यहाँ पर जूइश प्रीस्ट जो आते हैं, he needs to come and bless the food. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये, आपके कई प्रोटोकॉल्स में से, किचन के कई प्रोटोकॉल्स में से एक रहा होगा। प्रोटोकॉल्स की बात करें तो हमें uh, जब आप किचन के ओर ले जा रहे थे तो हमने काफ़ी सारी स्टेप्स फॉलो की, हमने हेड गियर पहना था, लैब कोट पहना था। तो ये क्वालिटी चेक्स जो है सर, ये किस तरह से किए फॉलो किए जाते हैं और इसका इम्पोर्टेंस क्या है?
देखिए, एविएशन इंडस्ट्री में और एविएशन केटरिंग इंडस्ट्री में particularly hygiene, sanitation protocols, safety का बहुत बहुत ज़्यादा महत्व है। सो, ये महत्व सब जगह है, लेकिन इस जगह पर इसका लेवल बहुत हाई है और हमारे को नॉट ओनली लोकल लॉज और local protocols but the strictest and the most stringent international protocols जो इंटरनेशनल बॉडीज़ के द्वारा बनाए जाते हैं उन सभी का uh, पालन करना होता है। और साथ में एविएशन सिक्योरिटी जो जो bureau of civil aviation security हम जिसको कहते हैं, उसके भी बहुत सारे अपने एक सेपरेट प्रोटोकॉल्स हैं जो हम फॉलो करते हैं। सो राइट फ्रॉम खाना जब एक हम खरीदते हैं, खाना जब हमारी किचन में एंटर करता है, वहाँ से लेकर उसको स्टोर करने से लेकर और उसको खाना बनाने से और जो आखिरी स्टेप में उसको ट्रक्स में ले जाकर एयरक्राफ्ट में ले जाने तक, वो पूरी की पूरी जो साइकिल है वो बहुत ध्यान से और बहुत स्ट्रिक्टली मॉनिटर्ड साइकिल है, जिसमें हम पूरी एहतियात बरतते हैं कि किसी भी तरीके से खाने का टेम्परेचर या खाने के अंदर कोई और पदार्थ बाहर से या किसी भी तरीके से कोई भी पॉलिसी का या प्रोटोकॉल का वायलेशन नहीं हो।
अब एयरलाइन केटरिंग जो है आपके ग्लोबल कस्टमर्स है, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों तरह के कस्टमर्स को आप केटर करते हैं। Taj Sats किचन को एक ग्लोबल लेवल पर ले जाने के लिए अ, क्या एफर्ट्स आपकी टीम लेती है?
देखिए, हम ऐसा मैंने पहले कहा, हम मोस्टली सारी इंटरनेशनल एयरलाइंस, ऑलमोस्ट लगभग सारी एयरलाइंस को खाना सर्विस करते हैं। सो चाहे वो दिल्ली या मुंबई में हो या फिर even smaller cities like गोवा में हो। सो हमारा जो फोकस है वो उनको best quality, best cuisine provide करने का है। उसके लिए हमारे शेफ्स उन कई जगह उनकी उनकी किचन्स विजिट करते हैं, उनके शेफ्स हमारे यहाँ आते हैं और ये पूरा का पूरा process of food selection, menu selection और उसके बाद उनके ट्रायल्स और उसके बाद फाइनल अप्रूवल और उसके बाद random checks to make sure that that जो एक्सपेक्टेशन है क्वालिटी और टेस्ट की वो लगातार बनी रहे। ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो हमेशा फॉलो होता है। और इसमें एक्चुअली जो हमारे पार्टनर्स होते हैं एयरलाइंस का, उनका भी बहुत बड़ा रोल है। uh, वो लोग कोशिश करते हैं कि हर दो महीने में, तीन महीने में उनकी तरफ से कोई ना कोई उनके मास्टर शेफ्स और उनके क्वालिटी पीपल, सब लोगों का विज़िट साथ में रहता है और ये एक बहुत बड़ा बड़ा रीज़न है कि हम इस चीज़ को बड़ा सक्सेसफुली कर पाते हैं।
हम्म। हमारे व्यूअर्स और आपके कस्टमर्स की जानकारी के लिए आप किन फ्लाइट्स में अपना फूड केटर करते हैं और अ, किस तरह का क्विजीन पॉपुलर है कस्टमर्स के बीच में और किस तरह का ट्रेंड देख रहे हैं आप अ, कि कंज्यूमर्स को क्या पसंद आ रहा है सबसे ज़्यादा फ्लाइट्स में?
देखिए, फ़्लाइट्स हम सारी मोस्टली जैसे मैंने कहा, बट कुछ जगह पे ये स्टेशन टू स्टेशन वेरी करता है, पर mostly domestically we almost serve everybody. So and primarily the full service ones जहाँ पे खाना पूरी तरह जाता है, जैसे कि एयर इंडिया या विस्तारा, uh, जहाँ पे हमारा फोकस बहुत ज़्यादा रहता है। और उसके अलावा इंटरनेशनली भी हम मोस्टली सारी एयरलाइन सर्विस करते हैं। और ट्रेंड्स की अगर बात करें तो uh, लोगों को आज की डेट में uh, खाना चाहिए बहुत हेल्दी, तो uh, उनको चाहिए शुगर फ्री, उनको चाहिए वीगन, उनको चाहिए ग्लूटेन फ्री, उनको चाहिए लाइट और trendy food. So plant based meat for example जो आजकल एक नया चलन है। सो ये सारी चीज़ें हैं जो बहुत फास्ट चेंजिंग है, जो कस्टमर कंज्यूमर टेस्ट है वो इतनी तेज़ी से बदल रहा है कि हमारे को उसको अप टू डेट रहने के लिए और साथ साथ उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कंटिन्यूसली एफर्ट करने पड़ते हैं। और ये एक बहुत अच्छा चैलेंज है इस, इस टाइम पे जो पोस्ट पैंडमिक हम नोटिस कर रहे हैं।
एक किचन में होना काफ़ी टेम्पटिंग होता है। मैं इनके क्रोजॉन सेक्शन में गई थी और काफ़ी डिलिशियस वहाँ से खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी। सर, आपकी फेवरेट पार्ट क्या है इस किचन के अंदर और क्या आपको सबसे टेम्प्ट करता है जब आप किचन में जाते हैं?
ये एक बड़ा मुश्किल सवाल आपने पूछा। <laughs> ऐसा नहीं है कि कोई भी एरिया, वो डिपेंड करता है किस टाइम ऑफ द डे आप वहाँ पे जा रहे हैं। बट अगर आप सुबह जाते हैं तो आपको फ्रेश बेक बेकरी और फ्रेश क्रॉसों की खुशबू बहुत अट्रैक्ट करती है। अगर आप लंच के बाद जा रहे हैं तो शायद आपको लंच और डिनर के मेन्यूज़ जो हैं वो बन रहे हैं, तो उस समय आपको ग्रेवीज़ या हॉट किचन या या सैलड्स आपको ज़्यादा नज़र आते हैं। तो ये डिपेंड करता है किस टाइम ऑफ द डे आप अपनी किचन का राउंड लगा रहे हैं।
बहुत बड़ा किचन है, काफ़ी स्केल पे खाना यहाँ पर बनता है। सर, बहुत अच्छा लगा आपके किचन में, TAJ SATS के किचन में आकर। बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के।
Thank you, thank you Aishwarya.